जैसे कि अगर मैं यहाँ पर डिस्कस करता हूँ इस मंथ की, मतलब कि जो September का मंथ चल रहा है, यहाँ पर एक एक्साइटमेंट ये रहता था हर ईयर में कि Apple अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करता था और उनके लिए हम सभी एक्साइटेड होते थे। बट इस टाइम पे यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन की वजह से सारी चीज़ें अस्त व्यस्त हो गई। बट यहाँ पर पता चल रहा है कि कल एट्थ ऑफ September को आपके लिए Apple का कोई इवेंट देखने को मिल सकता है, वहाँ पर कुछ प्रोडक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो उसी के बेसिस पर आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इस इवेंट के बारे में, क्या क्या आपके लिए यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, क्या ये इवेंट होता है या नहीं होता है, इसके बारे में थोड़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी न्यूज़ हैं जिनको इस वीडियो में कवर करेंगे, जो हमारे पास आती है यहाँ पर जॉन प्रॉसर या एवरीथिंग Apple प्रो की वीडियोस से। उन न्यूज़ और उन पॉइंट्स को यहाँ पर मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। तो hey guys, I am Rishi Sengar, this is YouTuber X. जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, आशा करता हूँ आपके लिए वीडियो पसंद आएगी। तो गाइस फर्स्टली मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जिस चीज़ को आप सपोर्ट करोगे वो चीज़ आपके लिए चैनल पर देखने को मिलती रहेगी। अदर कंपनीज के प्रोडक्ट में भी इंटरेस्टेड होंगे तो मैं उसको भी कवर करने के लिए तैयार हूँ। मेरे पास सारे प्रोडक्ट आ जाते हैं। टेक्नोलॉजी मेरी एक हॉबी है, तो उसके बेसिस पर मैं आपके सामने किसी भी बॉक्स को अनबॉक्स कर सकता हूं। बट आप जो चीज़ देखना चाहोगे वही मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। इसके साथ साथ जो अनबॉक्सिंग वगैरह है वो आपके लिए चैनल पर देखने को मिलती रहेंगी। तो डिस्कस करता हूँ, यहाँ पर जो जॉन प्रॉसर है उन्होंने बहुत टाइम पहले एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि सेवेंथ ऑफ September या एट्थ ऑफ September के करीब यहाँ पर जो Apple का एक इवेंट देखने को मिल सकता है Apple की वेबसाइट पर, जिसमें यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट को लॉन्च किया जा सकता है। जैसे कि वहां पर उन्होंने उस ट्वीट में बताया था कि Apple की वॉच देखने को मिल सकती है, Apple का आईपैड देखने को मिल सकता है। उसी के बेसिस पर 17 आवर्स पहले, मतलब कि जब मैं वीडियो बना रहा हूं इससे 17 घंटे पहले उन्होंने एक ट्वीट किया था जिसमें यहां पर उन्होंने ये कहा है कि कल एट्थ ऑफ September को सुबह नाइन ए एम के अप्रॉक्स में यहां पर Apple की वेबसाइट पर थोड़ा सा चेंज देखने को मिल सकता है, जो कि यहां पर होगा हमारे इंडियन कंट्री में नाइट में। तो नाइट के करीब में आपके लिए कुछ सामने देखने को मिल सकता है एट्थ ऑफ September को, अगर इनकी लीक कंफर्म होती है। और यहाँ पर अगर इसमें चेंज आता है तो ये कल मॉर्निंग में इसके बारे में बता देंगे कि यहाँ पर कोई चेंज आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो उसी के बेसिस पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ कुछ ऐसे पॉइंट्स से कि अगर इनके हिसाब से कोई इवेंट आता है कल की डेट में तो उसमें आपके लिए क्या क्या देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारे लीक्स और रूमर्स को कंबाइन किया है, उसके बाद मैंने यहाँ पर एनालाइज किया है कि आपके लिए अगर कल कोई इवेंट होता है तो आपके लिए क्या क्या प्रोडक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो फर्स्टली मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ Apple watch series 6 के बारे में। यहाँ पर आपके लिए इस इवेंट में Apple watch series 6 देखने को मिल सकती है, जो कि जॉन प्रॉसर ने अपने ट्वीट में डिस्कस किया था। इसके साथ साथ बहुत सारी न्यूज़ वेबसाइट्स हैं जहां पर इसको मेंशन किया गया था। इसके साथ साथ पता चलता है कि सीरीज वॉच 6 के साथ आपके लिए यहाँ पर एक Apple वॉच SE देखने को मिल सकती है, जिसका यहाँ पर डिजाइन होगा सीरीज 3 से रिलेटेड, और यहाँ पर जो इंटरनल होगा वो शायद वो यहाँ पर सीरीज 5 जैसा हो सकता है। जिस तरह से आईफोन ऐसी मॉडल्स आते हैं जिसमें यहाँ पर प्रीवियस डिजाइन होता है और यहाँ पर जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होता है वो यहाँ पर बिल्कुल लेटेस्ट होता है। उसी के बेसिस पर जो यहाँ पर Apple की वॉच SE आएगी वो एक बजट हैंड वॉच होगी, मतलब कि जो यहाँ पर twenty two twenty five thousand के अप्रॉक्स आ सकती है, जिसकी प्राइस सामने आती है कि वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन डॉलर से टू हंड्रेड फोर्टी नाइन डॉलर तक जा सकती है। तो वही लगभग twenty two twenty five thousand में आपके लिए Apple watch SE देखने को मिल सकती है, जिसमें यहाँ पर लेटेस्ट हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होगा, बट यहाँ पर जो डिज़ाइन होगा वो यहाँ पर सिमिलर होगा Apple की वॉच सीरीज 3 से। तो यहाँ पर वो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर हो सकती है जो यहाँ पर फर्स्ट टाइम Apple वॉच को परचेस करना चाह रहे हैं, जैसे कि मैं भी उसको परचेज कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ पर जो फेस्टिना की वॉच थी वो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत दे रही थी, उसमें सेल वगैरह डाउन हो गया, तो मैं यहाँ पर अब कोई भी डिजिटल वॉच को परचेस करने का प्लान कर रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पर आपके लिए सेकंड प्रोडक्ट देखने को मिल सकता है Apple का IPad Air फोर्थ जनरेशन, जो कि यहाँ पर लॉन्च हो सकता है कल के इवेंट में। जैसे कि यहाँ पर जॉन प्रोसर के ट्वीट के माध्यम से पता चलता था कि जो यहाँ पर September का इवेंट होगा उसमें यहाँ पर Apple वॉच और आईपैड देखने को मिल सकता है, तो उसी के बेसिस पर आपके लिए IPad Air का फोर्थ जनरेशन भी देखने को मिल सकता है कल अगर कोई इवेंट होता है तो। इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ ऐसे रूमर्स भी आते हैं जिसमें पता चलता है कि iOS 14 भी September के मंथ में ही लॉन्च होगा, बिकॉज ऑफ जो यहाँ पर iPhone 12 सीरीज आएगी वो यहाँ पर अपडेटेड होगी iOS वर्जन 14.1 पर। तो उसके बेसिस से पता चलता है कि जो iOS 14 होगा वो शायद यहाँ पर September में ही लॉन्च होगा, और अगर September में आता है तो वो इसी इवेंट में आ सकता है, चाहे वो कल हो। और जैसा कि अगर हम पास्ट डाटा को एनालाइज करते हैं तो यहाँ पर इंडियन टाइम के हिसाब से जो Apple के इवेंट्स हैं वो यहाँ पर ट्यूसडे को ही देखने को मिलते हैं। फिर बात करता हूँ आईफोन SE की, या यहाँ पर बात करता हूँ आईफोन 11 की, बात करता हूँ आईफोन 10R की, ये सारे इवेंट यहाँ पर लगभग ट्यूसडे को ही देखे गए हैं। तो उसी के बेसिस पर कल के जो र्यूमर्स हैं वो यहाँ पर स्ट्रांगली र्यूमर्स हो सकते हैं। उसके बेसिस पर अगर ये इवेंट आता है और 14.1 पर IPhone 12 आता है तो यहाँ पर शायद से iOS 14 कल आ सकता है इस इवेंट में। अगर पहले से मैं आपको बता दूं कि ये तभी पॉसिबल होगा जब यहाँ पर ये जॉन प्रोसर की जो डेट निकाली गई है, कल का टाइम निकाला गया, अगर ये यहाँ पर कंफर्म होता है तो ये सारी चीज़ें आपको वहां पर देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा कुछ और न्यूज़ और लीक्स आती हैं जो कि एवरीथिंग Apple प्रो की तरफ से उनकी वीडियो से मैंने यहाँ पर उसको कवर करना चाहा है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि यहाँ पर कंफर्म हो चुका है नेवी ब्लू कलर होने वाला है यहाँ पर iPhone 12 प्रो और 12 प्रो मैक्स में, और जो यहाँ पर iPhone 12 और 12 मैक्स होगा वहाँ पर आपके लिए 6 कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें यहाँ पर एक प्रोडक्ट रेड कलर भी होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर ग्रीन कलर का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जैसा कि आपके लिए 11 सीरीज में देखने को मिला था 11 प्रो 11 प्रो मैक्स में, यहाँ पर उसकी जगह आपके लिए नेवी ब्लू कलर देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया जो यहाँ पर iPhone 12 सीरीज होगी वो यहाँ पर iOS 14.1 पर बेस्ड होगी। तो उसी के बेसिस पर एवरीथिंग Apple प्रो की वीडियो की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन आती है कि जो iOS 14.1 होगा वो आपके लिए iPhone 12 सीरीज में देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर ये भी कंफर्म हो चुका है कि एसेसरीज आपके लिए बॉक्स में देखने को नहीं मिलने वाली है। जो यहाँ पर Apple के ईयरपॉड्स होते हैं या यहाँ पर जो एडेप्टर होता है वो आपके लिए बॉक्स में देखने को नहीं मिलने वाला है। इसके बेसिस पर यहाँ पर 20 वॉट का फास्ट चार्जिंग अडेप्टर लॉन्च करने वाला है Apple. अभी तक वो आपके लिए 18 वॉट का मिलता था, बट जो 20 वॉट का फास्ट चार्जिंग अडेप्टर आएगा उसकी प्राइस यहाँ पर लगभग हो सकती है फिफ्टी डॉलर्स के अप्रॉक्स, मतलब कि यहाँ पर करीब पाँच हज़ार तक का वो अडेप्टर देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप फर्स्ट टाइम आईफोन परचेस कर रहे हो आईफोन ट्वेल्व सीरीज़ का, तो आपके लिए वो स्मार्टफोन यहाँ पर पाँच हज़ार ऊपर चला जाएगा, क्योंकि आपके लिए वहाँ पर अडेप्टर परचेस करना होगा। फिर आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके लिए ट्वेंटी वॉट वाला अडेप्टर परचेस करना है या ट्वेल्व वॉट वाला। इसके साथ साथ मैं आपके लिए इन्फॉर्म करना चाह रहा हूँ कि मैं डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी एसेसरीज को पिन करता हूँ, तो अगर आप कोई फास्ट चार्जर या यहाँ पर ईयरफोन्स या कवर वगैरह परचेस करना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हो। अमेजॉन की कुछ लिंक्स हैं, वहाँ से आप देख सकते हो आपके लिए अगर कोई भी एसेसरीज परचेस करना हो तो। इसके अलावा यहाँ पर यह भी पता चलता है कि जो आईफोन 12 सीरीज़ होने वाली है वो यहाँ पर सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन डॉलर से स्टार्ट हो जाएगी। जैसा कि आईफोन 12 जो 5.4 इंचेस का डिवाइस है वो यहाँ पर 649 से स्टार्ट हो जाएगा। उसमें आपके लिए 5G का भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर ये हो सकता है बिकॉज ऑफ जो Apple है वो यहाँ पर हर ईयर में प्राइस कम करता जा रहा है मॉडल्स की। जैसे कि मैं अगर आपसे डिस्कस करता हूँ तो जो आईफोन टेन आर सीरीज़ थी वो यहाँ पर स्टार्ट करी गई थी सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन डॉलर से। उसके बाद आईफोन 11 आया था सिक्स हंड्रेड नाइन्टी नाइन डॉलर्स पर। तो अब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो आईफोन 12 सीरीज़ आने वाली है वो यहाँ पर सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन डॉलर्स की ही है। अगर मैं नेटिव लैंग्वेज में बात करता हूँ तो यहाँ पर Apple का एक ऐसा प्लान है जिसमें लॉस किसी का नहीं होगा, लॉस आपका होगा। ऐसा नहीं समझना कि Apple ने प्राइस कम कर दी, यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स को भी कम किया गया, एसेसरीज को भी कम किया गया और एक बेसिस पर Apple ने इनकी प्राइस बढ़ाई है, जो मैं आपसे किसी और वीडियो में डिस्कस करूंगा। पेपर बेसिस पर सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन डॉलर्स ठीक है, बट यहाँ पर कुछ प्राइस तो बड़ी है अगर हम कंपेयर करते हैं इन फीचर्स के साथ जो आपके लिए आईफोन 12 में मिलने वाले हैं। डिस्प्ले साइज छोटा होगा, एसेसरीज भी कम होंगी, उसके बाद कम किए गए तो सिर्फ फिफ्टी डॉलर। ये सब मैं आपसे किसी एक डेडिकेटेड वीडियो में यहाँ पर शेयर करूंगा जिससे आप समझ सकोगे कि Apple का यहाँ पर पूरा सीन क्या है, क्या Apple चाहता है, आगे उसका क्या फ्यूचर हो सकता है। इन सब के बारे में जो मेरा ओपिनियन है वो मैं आपसे किसी और वीडियो में यहाँ पर शेयर करूंगा। इसके साथ साथ यहाँ पर लास्ट पॉइंट आता है जिससे ये पता चलता है कि जो यहाँ पर आईफोन 12 सीरीज होगी उसमें आपके लिए 5G का सपोर्ट तो देखने को मिलेगा, बट जो फास्टेस्ट 5G होगा वो यहाँ पर ओनली एक मॉडल में देखने को मिलेगा, जो यहाँ पर हो सकता है आईफोन 12 प्रो मैक्स। ऐसा कुछ र्यूमर्स आते हैं वेबसाइट से जिससे पता चलता है कि जो एम एम वेव टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पर आपके लिए आईफोन 12 प्रो मैक्स में ही देखने को मिलेगी। अब देखते हैं आगे क्या होता है। और इससे ये जो सारे पॉइंट्स थे वो यहाँ पर टोटली डिपेंड थे जॉन प्रोसर के ट्वीट पर। अगर उनकी यहाँ पर जो र्यूमर्स हैं, लीक्स है, जो यहाँ पर लीक कर रहे हैं इस इवेंट को, अगर वो कंफर्म होता है तो इसके बेसिस पर ये सारे पॉइंट्स भी कंफर्म हो सकते हैं। अब यहाँ पर लॉन्च इवेंट अगर थोड़ा बहुत खिसकता है तो यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स भी खिसक जाएंगे, उसी दिन देखने को मिलेंगे। मैंने आपको बता दिया कि अगर कोई भी September में लॉन्च इवेंट आता है तो आपके लिए क्या क्या प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ गाइस मैं आपके लिए इन्फॉर्म करना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर जो हमारे youtuberx के चैनल की जो थीम है वो यहाँ पर मैं टोटली चेंज कर रहा हूँ। बैनर, लोगो, इसके साथ साथ Instagram की थीम भी आपके लिए चेंज देखने को मिल जाएगी। तो क्या आप लोग उसमें इंटरेस्टेड हो? मैं यहाँ पर कम्युनिटी टैब में एक पोल क्रिएट करूँगा, वहाँ पर अपना फीडबैक देना ना भूलें। इसके साथ साथ अपना सपोर्ट बनाए रखें, जिस वीडियो पर आपका सपोर्ट ज़्यादा रहेगा उसी टाइप की वीडियो आपके लिए चैनल पर देखने को मिल जाएंगी। अगर आपके लिए वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। अगर ये इवेंट आता है तो आपके लिए इस इवेंट के बारे में और जो इन्फॉर्मेशन होगी वो चैनल पर या स्टोरी में देखने को मिल जाएगी। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें। इसके साथ साथ स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और स्मार्टफोन से रिलेटेड एडवाइस के लिए Instagram पर फॉलो करें। Like the video, comment below and subscribe my channel. Thank you for watching guys. आगे मिलते हैं हम किसी नई वीडियो में।